हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन डिस्कस करेंगे COTTON के बारे में या कपास के बारे में। कपास का जो बॉटेनिकल नेम है वो है गॉसिपियम, इसका वर्निकुलर नेम जो है इट इज़ COTTON और ये बिलोंग करता है फैमिली मालवेसी को। कपास जो है विश्व का सबसे महत्वपूर्ण फाइबर है। मनुष्य द्वारा इसके उपयोग के संदर्भ ग्रीस व रोम के प्राचीन साहित्य में भी मिलते हैं। लगभग 1500 बीसी में रचित हिंदुओं के सबसे पुराने ग्रंथ ऋग्वेद में भी सूत यानी COTTON थ्रेड का उल्लेख है। लगभग 3000 वर्ष तक भारतवर्ष कपास तथा संबंधित उत्पादों के निर्माण का मुख्य केंद्र रहा। भारत में निर्मित अत्यंत मुलायम व पतला कपड़ा ढाका मसलिन ढाका मसलिन विश्व प्रसिद्ध था। यद्यपि भारतवर्ष से कपास 600 एडी में चाइना व इजिप्ट में इंट्रोड्यूस हो गया था, परंतु इन देशों में इसकी टेक्सटाइल फाइबर के रूप में खेती 1300 से 1400 एडी में आरंभ हुई। अफ्रीका उपमहाद्वीप में इसे अरब व्यापारियों, अरब ट्रेडर्स द्वारा पुनर्स्थापित किया गया। यूरोप तथा अमेरिका में कपास उद्योग में वास्तविक क्रांति पावर लूम की खोज के पश्चात लगभग सत्रह में आई। अब विश्व के लगभग सभी भागों में कपास की खेती की जाती है। कपास के पौधे का अगर हम बॉटनिकल कैरेक्टर्स देखें, वानस्पतिक लक्षण देखें, तो कपास एक क्या है, एक एक वर्षीय अथवा बहुवर्षीय प्राय एक से दो मीटर ऊंचा श्रब या छोटा ट्री है। इसकी पत्तियां स्टिपुलेट होती हैं, सरल तथा पामेटली लोब्ड होती हैं। ये इसका जो गाइनोशियम है तीन से पाँच अंडपी व संयुक्तांडपी होता है और इसकी ओवरी जो होती है इट इज़ सुपीरियर और इसका फल जो है it is capsule, it is called as capsule, और जिसे कपास का डोडा या बॉल्स कहते हैं। कैप्सूल के प्रत्येक कोष्टक में लगभग नौ बीज होते हैं जिनकी सतह सफ़ेद, दीर्घ व मुलायम फाइबर से ढकी होती है। जलवायु व उत्पादन क्षेत्र, इसके जो क्लाइमेट है और COTTON की जो प्रोड्यूसिंग एरियाज़ हैं वो कौन से हैं। कपास जो है उष्ण तथा ड्राई जलवायु का पौधा है। ऐसे क्षेत्र जिनमें गर्मियों का तापमान 44 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक न हो तथा औसत वार्षिक वर्षा 75 टू 250 सेंटीमीटर हो, कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त है। यद्यपि पौधों को प्रारंभिक अवस्था में नम वातावरण की आवश्यकता होती है, परंतु फसल पकने के समय शुष्क जलवायु लाभदायक होती है। कैप्सूल के परिपक्व अवस्था में वर्षा होने से फाइबर का रंग खराब हो जाता है व इसमें फंगल इन्फेक्शन की संभावना रहती है।
अब हम बात करते हैं कपास की खेती की। कपास के लिए खेत को दो से तीन बार हल चलाकर तैयार किया जाता है। बीज बोने से पहले उनका गोबर तथा मिट्टी द्वारा ट्रीटमेंट किया जाता है। कुछ क्षेत्रों में बीजों को जल्दी अंकुरित कराने के लिए बोने से पहले कुछ समय तक पानी में भिगोया जाता है। विभिन्न क्षेत्रों में कपास की बुआई अप्रैल से जून के बीच मानसून की प्रथम वर्षा के पश्चात की जाती है। बीज सामान्यतः पंक्तियों में बोए जाते हैं। पौधों के बीच 0.5 से 1 मीटर की दूरी रखी जाती है। जब पौधों की ऊंचाई लगभग एक मीटर होती है, तब पार्श्व शाखन प्रेरित करने के लिए उनकी मुख्य शाखाओं के शीर्ष काट दिए जाते हैं। फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए नाइट्रोजन उर्वरक का अनुप्रयोग आवश्यक है। पौधों में पुष्पन लगभग दो माह से प्रारंभ हो जाता है तथा चार सप्ताह में बॉल्स या डोडे परिपक्व हो जाते हैं। कपास में पुष्पन एक साथ नहीं होता है, अतः डोडों का चयन पिकिंग तीन चार बार किया जाता है। डोडों से रोएदार बीजों को खेत से ही अलग कर लिया जाता है, इनका प्रोसेसिंग बाद में किया जाता है। अब हम लेते हैं कपास की किस्में। कपास की जो कल्टीवेटेड स्पीशीज़ हैं उनको भौगोलिक वितरण व गुण गुण सूत्र संख्या geographical distribution and chromosome number के आधार पर इन समूहों में रखा जाता है। यहाँ हम ये कह रहे हैं आपको पुरानी जो किस्में हैं या जो स्पीशीज़ हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। कॉमन स्पीशीज़ जो है it is Gossypium arboreum, Gossypium herbaceum, Gossypium hirsutum and Gossypium barbadense. ये जो है कॉमन स्पीशीज़ हैं COTTON की। अब हम बात करते हैं कपास को किस तरह से प्रोसेसिंग की जाती है। प्रोसेसिंग ऑफ COTTON डोडों या बॉल्स से प्राप्त कपास से धागा, यान और थ्रेड बनाने तक की प्रक्रिया अनेक चरणों में होती है। अब हम उनके क्या कहते हैं जो विभिन्न चरण हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। पहला जो चरण है वो है गिनिंग या ओटनी। इस प्रक्रिया में खेत से एकत्रित कपास के डोडों से कैप्सूल भित्ति, मिट्टी तथा अन्य बाहरी पदार्थ हटाकर फाइबर तथा फज अगल अलग किया जाता है। इसके लिए रोलर ओटनी, रोलर जिन अथवा आरा ओटनी, सॉ टाइप जिन का प्रयोग किया जाता है। इजिप्शियन COTTON तथा आइसलैंड COTTON के लिए उपयोगी है, जबकि आरा ओटनी से गॉसिपियम हिर्सुटम, गॉसिपियम एर्बोरियम और गॉसिपियम हर्बेसियम का ओटन किया जाता है। यद्यपि रोलर ओटनी द्वारा रोएँ साफ करके प्रक्रिया अपेक्षाकृत धीमी है, परंतु इससे रोओं की क्षति कम होती है।
अगला जो स्टेप है वो है गांठ तैयार करना या बेलिंग। ओटनी से प्राप्त कपास को द्रव चालित शिकंजे हाइड्रोलिक प्रेस से दबाकर बेल्स या गांठों से गांठों में बाँध लिया जाता है। प्रत्येक गांठ का वज़न 226 किलोग्राम 500 पाउंड होता है। फिर आता है पिकिंग। कपड़ा मिलों में कपास की गांठों को खोलकर तंतु कर्शल स्कचर में डाल डाला जाता है, जिससे कपास को भली भांति हिलाकर इससे सभी बाहरी पदार्थ हटाए जाते हैं तथा फाइबरों को पृथक कर एक चादर में फैलाया जाता है। फिर आता है कार्डिंग या धुनाई। स्कचर में कपास के कुछ छोटे पिंड लंप बच बचे रह जाते हैं। इन पिंडों को पुनः धुनाई मशीनों या कार्डिंग मिल्स में डालकर इनसे फाइबर पृथक कर लिए जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप जो है स्टेप जो है वो है कॉम्बिंग एंड ड्राइंग। कॉम्बिंग वह प्रक्रिया है जिसमें छोटे फाइबर्स को अलग किया जाता है तथा ड्राइंग में फाइबर्स को सीधा किया जाता है। तो उपरोक्त जितनी भी प्रोसेसिंग से प्रोसेसिंग के प्रोसीजर से कपास की एक ऊन के समान मुलायम पतली चादर प्राप्त होती है। इन्हें विशेष कीपों फनल्स से गुजार कर पतली व मुलायम पट्टियाँ तैयार कर ली जाती हैं। इन पट्टियों को चरखी के चारों ओर लपेटकर आवश्यकता अनुसार मोटा सूत थ्रेड जो है वो तैयार कर लिया जाता है। तो ये जो थे कुछ स्टेप्स थे मेथड्स थे COTTON की प्रोसेसिंग के लिए या थ्रेड बनाने के। अब लास्ट में हम लेते हैं COTTON के उपयोग, यूजेस ऑफ COTTON. कपास के फाइबर अत्यधिक मुलायम व सुनम्य होते हैं, अतः इनसे बढ़िया किस्म का कपड़ा तैयार किया जाता है। इसके फाइबर्स की टेंसाइल स्ट्रेंथ तथा आयु अधिक होती है, अतः ये गाड़ियों के टायर, मशीनों के पट्टे तथा रोप्स आदि के लिए भी अत्यंत उपयोगी हैं। इन फाइबर्स का मुख्य घटक सेल्यूलोज है। सेल्यूलोज का अवशोषणांक अधिक होने के कारण इनका उपयोग एब्जॉर्बेंट COTTON तथा अनेक उद्योगों में जिनमें सेल्यूलोज कच्चे माल के रूप में चाहिए होता है। रुई का उपयोग तकिए, गद्दे, गद्दियों आदि में भराई के स्टफिंग में भी काम लिया जाता है। कपास के बीजों से प्राप्त तेल, जिसे COTTON सीड ऑयल कहते हैं, खाना बनाने, साबुन बनाने तथा जलाने के काम आता है। बिनौले के छिलकों, COTTON सीड हल से कागज़, गत्ता, फाइबर बोर्ड आदि बनाया जाता है। COTTON ऑयल केक, कपास के बीजों से तेल निकालने के बाद बचा हुआ पदार्थ खाद व पशु स्टॉक फीड के रूप में प्रयोग की जाती है। कपास की पत्तियाँ चारे फॉडर के रूप में तथा स्टॉक जो है कागज़ बनाने के में प्रयोग में आते हैं।